हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 6th Class के लिए चैप्टर नंबर है 5, Understanding Elementary Shape. ये वाला चैप्टर है और एक्सरसाइज कर रहे हैं हम 5.4 ये वाली। इसके अंदर कई सारे क्वेश्चंस है, तो आपको ये ज़रा ध्यान से करने होंगे। 11 अबाउट क्वेश्चंस है, 11 क्वेश्चंस है टोटल। तो फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दे रखा है। यहाँ पर एंगल्स के बारे में आपको अच्छे से नॉलेज हो जाएगी जब आप ये चैप्टर अच्छे से कर लेंगे। साथ ही साथ हम बीच-बीच में भी करते रहेंगे कि थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज हो जाए। तो क्वेश्चन में देखिए क्या चीज़ है। What is the measure of a right angle, a straight angle. Right angle की मेजरमेंट क्या होती है और स्ट्रेट एंगल की मेजरमेंट क्या होती है, हमें ये निकालना है। तो ये बहुत ही आसान है। राइट एंगल होता है जो 90 डिग्री का एंगल होता है उसे राइट एंगल कहते हैं। तो फिर इसको लिखेंगे कैसे, 90 डिग्री। और इसी तरीके से हम दूसरे वाला जो केस है राइट एंगल का वो भी लिख देंगे। The measurement of a straight angle is equal to right angle की जगह यहाँ आ जाएगा स्ट्रेट एंगल और 90 की बजाय आ जाएगा 180 डिग्री। दैट्स इट, हो गया ये सम। तो बहुत ही आसान था, सिंपल था। तो आपको याद रखना होगा स्ट्रेट एंगल मतलब 180 डिग्री और राइट एंगल मतलब 90 डिग्री, और लिखना इसको ऐसे होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे next solution. Always have a great time, bye.